हेई फ्रेंस वेलकम तो माई चैनल आदिश की दुनिया और फ्रेंस अगर आपने फेस्टिवल्स में ज्यादा स्वीट्स खाली हैं और या किसी पार्टी में ज्यादा ओईली खाना खाली है और आप अच्छी डाइट लेने जा रहे हैं और वर्काउट शुरू करने जा रहे तो आपको रिजर्ट ज्यादा जल्दी और ज्यादा अच्छा मिलेगा तो आज मैं आपको दिखाने जा रहे हूँ औरेंज डिटॉक्स वाटर की रेसिपी तो इसके लिए सबसे पहले मैंने लिया है हाफ कुकुमबर खीरा और एक ये मैंने माल्टा ओरेंज लिया हुआ ह इसको पतले-पतले स्लाइसेस में काट लेंगे और फिर मैंने लिया है ये मोसमी स्वीट लाइम इसके भी पतले-पतले स्लाइसेस काट लेंगे और ये मैंने लिया है लेमन नीबू इसके भी पतले-पतले स्लाइसेस काट लिये और इसके बाद लेंगे एक इंच के राउं जिनजर का टुकडा इसको छिल के साफ कर लिया है और पतले-पतले जूलियंस में इसे काट ले रहे हूँ और इसे भी डालेंगे और इसके साथ लेंगे friends 10 से 15 तुलसी के पत्ते इनको भी साफ करके तोड लिया है और इन सब को अब हम डालेंगे एक लीटर से थोड़ा कम पानी है, एक लीटर भी ले सकते हैं, ये जग थोड़ा एक लीटर से कम का है, तो इसमें मैं ले रही हूँ, और इन में इन सारे इंग्रीडियन्स को एक एक करके डाल देंगे, ये माल्टा, डाला, मोसमी डाला, नीबू, कुकुम्बर, ये सब बार और अगर आपको बहुत जादा एसिडिटी ब्लॉटिंग की प्रॉब्लम है, तो आप सुबह सुबह बना लीजिए, और दिन में ग्यारा से दो बज़े के बीच में इनको पंजूम कर लीजिए, आप चाहें तो इसको लेते समय इसको ल्यूक वर्म कर सकते हैं, कर देंगे, और इसको कैप लगा के रख देंगे, तो ये मैं ओवरनाइट रख दूँगी, और कल सुबह खाली पेट लूँगी, और जो बज जाएगा उसमें थोड़ा और पानी डालके मैं पूरे दिन में इसको लेती रहूंगी, तो कोई भी वर्काउट, कोई भी अच् देटॉक्स वाटर नहीं लेना चाहिए, हमें बदल बदल के डिटॉक्स वाटर लेते रहना चाहिए, तो हमारी बॉड़ी अंदर तक क्लीन होती है, इससे हमें कॉंस्टिपेशन की प्लॉबलम नहीं होती, इसकिन अच्छी रहती है, और हमारा वेट तो लूज होता ही होत तो आप भी अपने वेट लॉस रिजिम में इसे एड़ करिए थैंक यू फो वाचिंग माई वीडियो